नमस्कार दोस्तों, मैं आप सभी का चिर परिचित दोस्त उपस्थित हूं आप सभी की सेवा में एक बेहद ही महत्वपूर्ण जानकारी को लेकर के। जी हां, अगर नहीं किया तीस की उम्र में इन ब्यूटी रूल्स को फॉलो तो भूल जाइए अपनी स्किन की खूबसूरती को। जी हाँ, यह है आज का टॉपिक है आप सभी के लिए। हम एक ऐसे देश में रहते हैं जहाँ पर प्रकृति की हर चीज़ में आपकी किसी न किसी प्रॉब्लम का सॉल्यूशन छिपा रहता है, चाहे वो फल हों या फिर सब्जियाँ, यहाँ तक कि मसालों में भी आपकी स्किन प्रॉब्लम्स का सॉल्यूशन होता है। आज भी हमारे बीच कई ऐसी चीज़ें हैं जिन्हें हम अनदेखा करते चले आ रहे हैं, जिसमें कई चीज़ों को बिना किसी तामझाम के आप सीधे ही अपनी स्किन के तौर पर इस्तेमाल कर सकती हैं। जी हाँ, हम बात कर रहे हैं कड़ी पत्ते को सांबर, रसम से लेकर के कई सारी डिशेज में इस्तेमाल किया जाता है। इसका इस्तेमाल खाने का जायका बढ़ाने के लिए किया जा रहा है, लेकिन शायद आपको मालूम न हो कि कड़ी पत्ता आपकी स्किन के लिए बेहद ही फ़ायदेमंद हो सकता है। आप इसे बाज़ार से ला सकते हैं। जी हाँ, महंगे महंगे ब्यूटी प्रोडक्ट्स की जगह इस्तेमाल कर सकते हैं इसको। कड़ी पत्ता है आपकी स्किन के लिए वरदान। विश्वास नहीं होता है तो इसके फ़ायदे आप आइए खुद ही सुन लीजिए, फिर इस्तेमाल करके भी देख लीजिए। आजकल झड़ते हुए बाल और डेंड्रफ हर महिला की एक कॉमन समस्या है, जिसके लिए आप न जाने कितने स्किन ट्रीटमेंट लेकर के हेयर ट्रीटमेंट करवाती हैं और तो और आप अपनी इन प्रॉब्लम्स को कई बार अनदेखा कर देती हैं। ऐसे में अगर आप कड़ी पत्ता अपनी स्किन और हेयर पर अप्लाई करती हैं तो ये आपकी इन समस्याओं से आपको छुटकारा दिला देगा। जी हाँ, तो आइए जानते हैं कैसे इस्तेमाल करना होगा। आपको कड़ी पत्ते का पेस्ट बनाने के लिए इसमें थोड़ा सा दूध मिलाना है। इसके बाद आप इस पेस्ट को अपने स्कैल्प पर अच्छे से लगा लीजिए। आपको इसे कम से कम 15 से 20 मिनट तक लगाए रखना है। इसके बाद आप इसे वॉश कर सकती हैं। इसे लगाने के बाद आपके स्कैल्प से डेंड्रफ बिल्कुल ही गायब हो जाएंगे। कड़ी पत्ते का तेल दिलाएगा सफ़ेद बालों से छुटकारा। जी हाँ, बढ़ती हुई उम्र के साथ साथ आपके बालों का सफ़ेद होना एक आम बात है। इसके साथ ही कई बार उम्र से पहले ही आपके बाल सफ़ेद होने लगते हैं। इन प्रॉब्लम्स से छुटकारा पाने के लिए कड़ी पत्ते का तेल आपके लिए बेहद ही फ़ायदेमंद है। यह न सिर्फ आपके बालों की देखभाल करता है, बल्कि ये कम उम्र में होने वाले सफ़ेद बालों से भी छुटकारा दिलाता है। इसके साथ ही कड़ी पत्ता तेल आपके कमज़ोर बालों को मजबूत भी बनाता है। कैसे करें इस्तेमाल, आइए जानते हैं। कड़ी पत्ते का तेल बनाने के लिए आपको सबसे पहले थोड़े से नारियल तेल को हल्का गुनगुना करना है। इसके बाद आपको इसमें कुछ कड़ी पत्ते मिलाने हैं। इसके बाद आप इसे कुछ समय के लिए इन्हें नारियल तेल में पड़ा रहना देना है। जैसे ही कड़ी पत्ता अपना रंग बदल दे, आपको इन्हें निकाल लेना है। इसके बाद आप नारियल तेल को थोड़ा सा ठंडा होने दीजिए। इसके बाद आप इस तेल को अपने बालों पर अच्छे से लगा सकती हैं। जी हाँ, आपकी स्किन प्रॉब्लम्स में आप सबसे ज़्यादा नफ़रत पिंपल्स से करती हैं। इसके अलावा पिंपल्स आपके फेस पर बेहद ही भद्दे भी दिखने लगते हैं, दाग धब्बे गड्ढे छोड़ जाते हैं, जो आपकी बची खुची ब्यूटी को ग्रहण कर देता है या ग्रहण लगा देता है। अगर आप कड़ी पत्तों का इस्तेमाल करती हैं तो यह आपकी स्किन को स्मूथ करने के साथ साथ पिंपल्स को भी भगाता है। इसका रोज़ाना इस्तेमाल पिंपल्स मार्क्स से भी छुटकारा दिलाता है। आइए जानते हैं कैसे इस्तेमाल करें। आपको सबसे पहले कड़ी पत्तों को अच्छे से वॉश कर लेना है। इसके बाद आपको इन्हें पीस कर एक पेस्ट बना लेना है। फिर आप इसमें थोड़ा सा नींबू का रस मिला लीजिए। इसके बाद आपको इसे पिंपल्स वाले एरिया पर अच्छे से लगाना है। आपको इसे लगाने से पहले अपने फेस को 10 मिनट पहले अच्छे से वॉश करना है। इसके बाद आपको रोज़ाना हर दूसरे दिन इस पेस्ट को लगाना है ताकि आपको इसका फ़ायदा मिल सके। जी हाँ, आप अक्सर अपने रोज़ाना के शेड्यूल में बिजी रहती हैं, किसी वजह से आपकी स्किन पर ध्यान देना भूल जाती हैं। अपनी स्किन को लेकर आपकी ये लापरवाही आपकी स्किन को काफ़ी नुकसान पहुंचाती है, जिसकी वजह से आपके फेस पर दाग धब्बे पड़ जाते हैं और आपकी स्किन की चमक भी कहीं खो सी जाती है, जिसको लेकर आप अलग-अलग ब्यूटी प्रोडक्ट्स का एक्सपेरिमेंट अपनी स्किन पर करती रहती हैं। अब आपको इसे कड़ी पत्तों के फेस पैक से फिक्स करने की ज़रूरत है। इसके लिए आप कड़ी पत्तों का एक पाउडर बना सकती हैं। ये आपकी स्किन से इन दाग धब्बों से लेकर के फाइन लाइंस तक को जड़ से ख़त्म करता है। इसके साथ ही ये आपकी स्किन में एक नेचुरल ग्लो भी लेकर के आता है। जी हाँ, कैसे करें इस्तेमाल, आइए जान लेते हैं। आपको कड़ी पत्तों का फेस पैक बनाने के लिए सबसे पहले कड़ी पत्तों को धूप में अच्छे से सुखा लेना है। इसके बाद आप इन्हें पीस कर एक पाउडर बना लीजिए। इसके अलावा आप इसमें थोड़ा सा इसेंशियल ऑयल भी मिला सकती हैं। इसके बाद आपका फेस पैक बन जाएगा। इसे आपको अपने फेस पर अच्छे से लगाना है। आपको इसे कम से कम 20 मिनट तक लगाए रखना है। इसके बाद आप इसे वॉश कर सकती हैं। अगर आप ऐसा करती हैं तो आपके बाल बहुत ही खूबसूरत हो जाएंगे। जी हाँ, इसके अलावा आपकी स्किन के लिए भी ये बेहद ही फ़ायदेमंद होता है। यानी कि कड़े पत्ते का आप इस्तेमाल करके अपने फेस को स्मूथ बना सकती हैं, जो कि लास्ट वाला मैंने आपको बताया ये फेस के लिए था। ऐसे ही बालों के लिए बताया था मैंने कि अलग-अलग क्या प्रयोग करके आप अपने बालों को स्मूथ कर सकती हैं। ये थी आज की जानकारी आप सभी के लिए। अगले एपिसोड में आप सभी के साथ जुड़ते हैं एक और बेहद ही महत्वपूर्ण जानकारी को लेकर के। तब तक के लिए धन्यवाद। नमस्कार दोस्तों।